नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो देखिए, हम लोगों ने अलजेब्रा का चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट किया है, जिसमें हम अभी तक क्या क्या कर चुके हैं। तो सबसे पहले हमने Practice Set 6.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व किया था और फिर उसके बाद मैंने दो और वीडियोस अपलोड किए थे, जिसमें मैंने आप लोग को क्या बताया था। तो ये जो Practice Set 6.2 है ना, इसका बेसिक समझाया था। यानी एक वीडियो मैंने ऐसा बनाया था जिसमें हमने थियरी के बारे में जाना था, मतलब जो भी थियरी था इसको लेकर के वो हमने डिस्कस किया था। फिर उसके बाद जो दूसरा वीडियो था उसमें हमने टेबल के बारे में जाना था। देखो यहाँ पे हमने ये तीन टेबल्स देखे थे, आप लोग को याद होगा, मैंने बताया भी था पिछले वीडियोस में, एक बार देख लीजिए। देखो ये तीनों टेबल आप लोगों को अच्छे से याद करना है। टेबल नंबर वन ये किसके लिए था? तो जिनकी एज साठ साल या फिर उससे नीचे है उनके लिए ये टेबल था, है ना। और फिर उसके बाद हमने ये दूसरा टेबल देखा था, इसमें क्या था, जिनकी एज साठ से अस्सी साल है, यानी जो ये है सीनियर सिटीजन है उनके लिए ये टेबल दिया गया था। और ये वाला किसके लिए है, तो जो सुपर सीनियर सिटीजन है, यानी कि जो अस्सी साल के ऊपर है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोग को ऑलरेडी बताई थी। इसके अलावा हमने क्या किए थे, तो ये जो हमारे सॉल्व एग्जाम्पल्स थे ना स्टूडेंट, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी मैंने आपको सॉल्व करवा के दिया था, ठीक। अभी इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, तो यहाँ पर हम लोग फाइनली Practice Set को स्टार्ट करने वाले हैं, यानी Practice Set 6.2 के क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे। तो सब लोग रेडी हो? इसमें बस दो ही क्वेश्चंस दिए गए हैं और उन दोनों को हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। तो बताइए, चले आगे? चलो जी, ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर वन। तो अब इसमें क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पर ना, जैसे आपको ये टेबल दिखाई दे रहा होगा, तो इसमें देखिएगा नाम दिया गया है उस पर्टिकुलर पर्सन का, उसका एज दिया है और टैक्सेबल इनकम दिया है। आपको ये बताना है कि उसको टैक्स देना पड़ेगा या फिर नहीं देना पड़ेगा। जैसे पहले नंबर पे कौन है, मिस निकिता। तो बताइए मिस निकिता को टैक्स भरना पड़ेगा कि नहीं भरना पड़ेगा, ये आपको कैसे पता चलेगा स्टूडेंट्स? तो ये आपको टेबल की मदद से पता चलेगा। वो जो तीनों टेबल्स मैंने आपको बताए हैं ना, उनकी मदद से हम यहाँ पे आ, मतलब बता सकते हैं कि उनको ये टैक्स भरना है या फिर नहीं भरना है, ठीक है। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे, क्वेश्चन एक बार देख लो क्या दिया है। Observe the table given below and check and decide whether the individuals have to pay income tax और नॉट, यानी अब टैक्स देना है या फिर नहीं देना। देखो यहाँ पे ये सीरियल नंबर दिया गया है, यहाँ पे इंडिविजुअल्स यानी कि यहाँ पे पर्सन के नाम दिए गए हैं, उनका एज दिया है, फिर टैक्सेबल इनकम कितना है वो यहाँ पे दिया गया है, क्योंकि इनकम को देख करके ही तो आप डिसाइड करोगे ना कि टैक्स देना है कि नहीं देना है। और फिर will have to pay income tax और नॉट। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे कौन है भाई, मिस निकिता। तो मिस निकिता का एज कितना है, ट्वेंटी सेवन ईयर्स। तो बताइए इनके लिए हम कौन सा टेबल देखेंगे। तीन टेबल हमने देखा था, एक तो साठ साल या फिर उससे कम, दूसरा साठ से अस्सी, तीसरा अस्सी के ऊपर। तो ये कहाँ पर आएंगी, ये तो फर्स्ट वाले टेबल में आएंगी, ठीक है। और इनका जो ये टैक्सेबल इनकम है वो आप देख लो कितना है, two lakh thirty four thousand. तो आ जाइए मैं आपको एक बार टेबल दिखा देती हूँ। टेबल कहाँ हो, देखो टेबल यहाँ है, है ना, तो इसमें देखिएगा, मैं थोड़ा नीचे कर देती हूँ। देखो जिनकी उम्र 60 साल या फिर उससे कम है उनके लिए टेबल है, राइट। उनका सैलरी मतलब उनका टैक्सेबल इनकम क्या था, अभी अभी हमने देखा था ना, two lakh thirty four thousand था। एक बार मैं फिर से देख लेती हूँ, है ना, गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। Yes, two lakh thirty four thousand. तो अब बताइए कि इनको टैक्स भरना होगा कि नहीं। तो two lakh thirty four thousand कहाँ पर आता है, देखो यहाँ पर, ये देखो up to two lakh fifty thousand. तो देखो मैंने आपको क्या बताया था कि जिनका भी इनकम, अ, 2,50,000 या फिर उससे कम है तो उनको कोई टैक्स देना है क्या। देखो यहाँ पर इनकम टैक्स नील, नील मतलब जीरो, कुछ नहीं। एजुकेशन सेस ये भी नील है, secondary and higher education cess भी क्या है, नील है। यानी कि देखो वो कौन से वाले स्लैब में आएँगी, वो जो मिस निकिता है ना वो कौन से स्लैब में आएँगी, वो तो पहले वाले ये वाले स्लैब में आएँगी, क्योंकि उनका जो टैक्सेबल इनकम है वो कितना है, देखो इतना है, two lakh thirty four thousand है ना। और two lakh thirty four thousand ये तो टू लाख फिफ्टी से कम ही है, है कि नहीं, बोलो जल्दी से। यानी कहने का मतलब क्या है कि जो मिस निकिता है ना उनको कुछ भी टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। तो इसका आंसर आप कैसे लिखिएगा, आ जाइए बता देती हूँ आप लोगों को। ऐसे करके इसका आंसर लिख देना। आ जाओ यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखेंगे, will not, uh, will not have to pay income tax, यानी इनको इनकम टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे नॉट लगा दीजिएगा। यहाँ पे हम लिख देते हैं कि will not have to pay income tax. समझे स्टूडेंट्स? तो ये हो गया आप लोगों का आंसर, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप लोगों को लिखना है। मैं यहाँ पे एक लाइन भी खींच देती हूँ जिससे आपको पता चले कि ये अलग-अलग है, वरना एक ही में ना मिक्स हो जाएगा। एक मिनट, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं मिस्टर कुलकर्णी की। तो इनका एज कितना है, 36 इयर्स, यानी इनके लिए भी हमें पहला ही टेबल देखना पड़ेगा। और इनका सैलरी कितना है, मतलब टैक्सेबल इनकम कितना है, two lakh, two lakh twenty seven thousand, right, इतना है इनका क्या है, इनकम है, ठीक। तो चलो फिर टेबल नंबर 1 हम देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं ये लाइन थोड़ा ठीक करना चाहती हूँ। टेढ़ी मेढ़ी लाइन रहती है ना, मेरे को अच्छा ही नहीं लगता। हाँ अब शायद ठीक है। चलो इनका सैलरी मतलब इनका जो टैक्सेबल इनकम है ना वो आप याद रखिएगा three lakh twenty seven thousand. तो आ जाइए फर्स्ट टेबल में हम फिर से चलते हैं और देखते हैं एक बार three lakh twenty seven thousand किस में आएँगे। तो देखो यहाँ पर ये तो up to two lakh fifty thousand था, यहाँ पर देखिएगा दो लाख पचास हज़ार एक से लेकर के पाँच लाख, तो इसी के बीच में आएगा ना three lakh forty seven thousand, three lakh twenty seven thousand कहाँ पर आएगा, इन दोनों के बीच में, बीच में आएगा। यानी कि जो मिस्टर कुलकर्णी है ना वो कौन से वाले स्लैब में आएँगे, ये तो सेकेंड वाले स्लैब में आ जाएँगे। तो बताओ इनको टैक्स भरना पड़ेगा कि नहीं? जी बिल्कुल, इनको इनकम टैक्स भी देना है, एजुकेशन सेस भी देना है, secondary and higher education cess भी देना है, मतलब इनको टैक्स भरना पड़ेगा। तो इसका आंसर आप कैसे लिखोगे, देखो आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पे हम लिख देंगे कि will have to pay income tax, समझे, ऐसे करके आपको आंसर लिखना है। यहाँ पे कैलकुलेशन नहीं करना है, बस आपको बताना है कि टैक्स देना पड़ेगा या फिर नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि will have to pay income tax, have to pay income tax. Okay, clear है, समझ में आ गया। चलो अब हम आगे चलते हैं और फिर अगला सवाल देख लेते हैं स्टूडेंट्स। अगला सवाल आ जाइए। अगला सवाल मतलब नेक्स्ट किसका नाम है, देखो यहाँ पे मिस मेहता। तो मिस मेहता का एज कितना है, 44। तो इसके लिए भी हमें पहला टेबल ही देखना पड़ेगा, है ना। और इनका जो, अम, ये टैक्सेबल इनकम है वो देख लीजिए कितना है, तो five lakh eighty two thousand है ना, five lakh eighty two thousand. तो आ जाइए देखते हैं five lakh eighty two thousand कहाँ पर आएगा, कौन से वाले स्लैब में। तो देखो यहाँ पर, ये देखो इनको टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं, जी बिल्कुल देना पड़ेगा। फाइव लाख कितना था, five lakh eighty four thousand ऐसे कुछ था ना, क्या था मैं एक बार देख लेती हूँ। वैसे इनको टैक्स भरना पड़ेगा। अभी मैं आपको लास्ट में ना एक शॉर्ट फॉर्म बता देती हूँ, आप समझ जाओगे, ठीक है। पहले मुझे ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व करवा लेने दो पूरा डिटेल में। Five lakh eighty two thousand था, ठीक है। तो five lakh eighty two thousand मतलब टैक्स तो इनको देना ही पड़ेगा। देख लो ना ये टेबल में, ये जो हमने पहला वाला टेबल देखा था वो किसके लिए टैक्स, मतलब किसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, जिनकी टैक्स मतलब जिनका इनकम कितना है दो लाख पचास हजार या फिर उससे कम। इनका तो कितना था, इनका तो पाँच लाख के करीब था, यानी कि वो तो ये वाले स्लैब में आ जाएंगे, मतलब उनको टैक्स भरना पड़ेगा। आप लोग देख सकते हो इतना, और फिर ये ट्वेंटी परसेंट भी देना पड़ेगा। यानी आप सीधा सीधा यहाँ पे क्या लिखोगे कि will have to pay income tax. यहाँ पे आइए और लिख दीजिए will have to pay income tax. Okay आ जाओ, will have to pay income tax, ठीक। चलो फिर से हम लाइन खींच देते हैं स्टूडेंट्स। चलो भाई आ जाओ, अब आगे चलते हैं। यहाँ पे देखिएगा मिस्टर बजाज, इनका एज कितना है, तो 64 इयर्स। अब बताओ 64 इयर्स के हैं, यानी कि हमें कौन सा वाला टेबल देखना होगा, दूसरा वाला, क्योंकि पहला वाला तो बस 60 साल तक ही था। और इनका जो इनकम है वो कितना है, eight lakh forty thousand. Eight lakh forty thousand मतलब टैक्स तो देना ही पड़ेगा। आप देख लो यहाँ पर जो हमारा सेकेंड टेबल था उसमें हमने क्या देखा था कि जिनकी, जिनका इनकम तीन लाख या फिर उससे कम रहा उनको ही टैक्स नहीं देना है, बाकी अगर तीन लाख को क्रॉस किया तो उनको तो टैक्स देना ही पड़ेगा। तो बताइए इनको टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं? जी बिल्कुल देना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर देखो छूट कब तक दी गई है, बस तीन लाख तक ही माफ है, उसके आगे अगर आपने पैसा अर्न कर रहे हो तो आपको उसके ऊपर टैक्स भरना पड़ेगा, यानी कि इनको टैक्स देना पड़ेगा। तो आ जाइए फिर यहाँ पर हम लिख देते हैं कि will have to pay income tax, mister Bajaj को टैक्स भरना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं प्यारे बच्चों will have to pay income tax. काफी आसान क्वेश्चन है, अभी इसका मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देती हूँ। Will have to pay income tax.
ठीक, चलो अब लास्ट वाला जरा देख लीजिएगा। अब इनके लिए हमें थर्ड टेबल देखना पड़ेगा, कोई नहीं देख लेते हैं। मिस्टर देसिल्वा है ना, तो इनका देखो एज कितना है 81, तो इनके लिए हमें तीसरा वाला टेबल देखना पड़ेगा। और इनका जो इनकम है वो कितना है, चार लाख पचास हजार, ये है उनका टैक्सेबल इनकम। तो बताओ इनको टैक्स देना पड़ेगा कि नहीं। तो थर्ड टेबल में हमने कहाँ तक छूट देखी थी, पहले टेबल में हमने देखा था कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड या फिर उससे कम जिसका इनकम है उसको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। दूसरे टेबल में हमने क्या देखा था कि तीन लाख या फिर उससे कम जिसका मतलब इनकम हो रहा है उसको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और थर्ड वाले टेबल में हमने क्या देखा था, याद है आप लोगों को, तो वहां पर हमने देखा था पांच लाख, यानी कि जो भी सीनियर, सुपर सीनियर सिटीजन है, यानी कि अस्सी साल के ऊपर है और अगर उनका इनकम पांच लाख या फिर उससे कम होता है तो उनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो बताइए इनको देना पड़ेगा क्या? आप एक बार टेबल में देख लो, वरना सोचोगे मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, ऐसे नहीं बोल रही। यहाँ पे देखो टेबल में यही था, ये देखो इनको पांच लाख तक पे छूट दिया गया। ये देखो up to five lakh nil nil nil, मतलब अगर पांच लाख या फिर उससे कम का इनकम है तो फिर आपको कुछ भी टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है, समझे। और देख लो यहाँ पे एज भी आप देख लीजिएगा, तो इनका एज कितना है, डिसिल्वा का एज कितना है, देखो 81, यानी कि वो थर्ड टेबल हम उनके लिए देखेंगे। और इनका इनकम कितना है, फोर लाख फाइव थाउजेंड, ये तो पांच लाख से कम ही है, यानी इनको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, समझेगी नहीं। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम लिखेंगे कि will not have to pay income tax, will not have to pay income tax, समझे। तो देखो ये है हमारा आंसर। अब मैंने आप लोगों को जैसा कि बताया था कि आपको इसका शॉर्ट फॉर्म बताने वाली हूँ शॉर्ट में, ताकि आपको ये समझ आ जाए। देखो जैसे कि आपको ये चीज़ याद रखना है कि जिनका एज कितना है अप टू सिक्सटी ईयर्स, बस मैं आपको इसलिए बत-, मतलब ये, अ, क्या बता रही हूँ कि टैक्स देना पड़ेगा या फिर नहीं देना पड़ेगा, ओके। बाकी अगर आपको, अ, पूरा अच्छे से कैलकुलेशन करना है ना तो उसके लिए आपको टेबल देखना ही पड़ेगा। तो देखो जिनकी एज अप टू सिक्सटी ईयर्स है उनको ना कहाँ तक टैक्स नहीं देना पड़ेगा, तो दो लाख पचास हज़ार या फिर उससे कम उनका इनकम है तो फिर इस पे उनको टैक्स नहीं देना होगा, ठीक। और बाकी अगर इन्होंने इसको क्रॉस किया तो फिर उनको टैक्स भरना होगा, ठीक। और अगर मैं बात करूँ साठ से अस्सी साल, तो फिर यहाँ पे कितने तक छूट दी गई है, तो तीन लाख तक छूट दी गई है। अगर आप तीन लाख तक भी कमाते हो तो भी आपको सरकार को एक भी रुपया देने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आपको टैक्स भरना ही नहीं है। लेकिन अगर आप लोगों ने तीन लाख से एक रुपया भी अधिक कमाया, उधर देखा था ना आप लोगों ने ऐसे लिखा था थ्री लाख वन, मतलब थ्री लाख, अ, यानी कि इसके आगे अगर आप एक रुपया भी गए तो फिर आपको टैक्स देना पड़ेगा, समझे कि नहीं। तो वही है यहाँ पर, इस बात को ध्यान में रखना। और अगर सुपर सीनियर सिटीजन की मैं बात करूं, यानी अस्सी साल के अगर ऊपर कोई है तो फिर उसको पाँच लाख तक की छूट दी जाती है। कितने लाख तक की? पाँच लाख तक की छूट दी जाती है। तो ये शॉर्ट है, आप इसको याद करके रख सकते हो, ठीक है। चलो जी अब हम आगे चले और सेकंड क्वेश्चन देखें। पहला क्वेश्चन आसान था ना, समझ में आया, काफ़ी इजी था, मुझे नहीं लगता इसमें कुछ डिफिकल्ट होगा। और चलो चलते हैं, यहाँ पर हम लोग देखते हैं अगला सवाल। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर टू। चलो जी, सब लोग रेडी हो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए? अगर आप सभी लोगों ने सॉल्व एग्जाम्पल सॉल्व किए हैं तो ये क्वेश्चन में बिल्कुल भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली, क्योंकि इससे बड़े बड़े क्वेश्चंस मैं आपको करवा चुकी हूँ। तो ये आपके लिए क्या है, ये तो चुटकियों में सॉल्व कर लोगे। चलो देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। एक है मिस्टर करतार सिंह, जिनका एज कितना है 48 इयर्स। तो 48 इयर्स मतलब कौन सा टेबल आएगा? जी हाँ बिल्कुल फर्स्ट वाला टेबल हम देखेंगे इनके लिए, ठीक है। तो ये प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं, ठीक है, करने दो। और उनका मंथली इनकम कितना है, देखो यहाँ पर 42,000। तो ये जो 42,000 आप देख रहे हो ना, ये तो मंथली इनकम है। हम क्या करेंगे, पहले ईयरली इनका जो इनकम है ना वो कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, देखो एक महीने का अगर इनका सैलरी है 42,000, तो एक साल में कितने महीने होते हैं भाई, 12 महीने होते हैं, यानी कि 12 में हम मतलब 12 से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तब हमें पता चल जाएगा कि इनका सालाना इनकम कितना है, ठीक। और फिर यहाँ पर देखो आगे क्या लिखा है कि every month he contribute rupees three thousand to G P F, यानी कि ये G P F, G P F का फुल फॉर्म बताइए जल्दी से। मैंने आप लोगों को बताया था एटीसी में, बोला था एक बार पढ़ लेना। देखो एक बार मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ, बार बार आप लोग को इसीलिए दिखाती हूँ ताकि आपको याद हो जाए। देखो देखो जीपीएफ कहाँ पर है, ये देखो जनरल प्रोविडेंट फंड है ना, तो ये किसमें आता है, एटीसी में आता है। म्यूचुअल फंड किसमें आता है, एटीसी में। हाउसिंग लोन किसमें आता है, एटीसी में। फिर public provident fund, life insurance policy, tuition fees, national saving certificate, Sukanya Samriddhi scheme, investment in the post department, ये सब कुछ किसमें आता है, तो एटीसी के अंदर आता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। बाकी एटीजी में पीएम में अगर आपने मतलब पीएम के रिलीफ फंड में अगर आपने डोनेट किया तो वो आएगा, और अगर आपने सीएम के रिलीफ फंड में डोनेट किया तो वो भी एटीजी में आता है। और एटीजी के तहत पूर्णतः छूट है, यानी आपको अगर आप एटीजी के तहत कोई भी डोनेशन देते हो तो आपको कोई भी टैक्स पे करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो हम कहाँ पर थे, हम यहाँ पर थे। ये क्या करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं जीपीएफ यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड में कितना, 3000। और याद रखो यहाँ पे ये भी मंथली दिया है, तो हम क्या करेंगे, 12 महीने का कैलकुलेट करेंगे क्योंकि पूरे साल का यहाँ पे कैलकुलेशन किया जाता है। फिर उन्होंने क्या किया, he has also bought 15,000 worth of national saving certificate. बताइए नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट किसमें आता है, जी हाँ बिल्कुल एटीसी में आता है, ये भी आ जाएगा एटीसी में, राइट। और फिर उन्होंने क्या किया, डोनेशन दिया, कहाँ पे, पीएम रिलीफ फंड में, कितना, बारह हजार, बारह हजार रुपए उन्होंने प्रधानमंत्री रिलीफ फंड में भी डोनेशन दिया है। तो फिर हमें उनका इनकम टैक्स बताना है, बताओ इनको कितना टैक्स भरना पड़ेगा, सरकार को कितना पैसा देना पड़ेगा। तो चलो भाई कैलकुलेशन हम शुरू करते हैं, सब लोग रेडी हो, बता दो जल्दी से, आ जाइए। पहले हम क्या करेंगे, इनका जो मंथली इनकम दिया गया है इससे हम इनका ईयरली इनकम पता करेंगे। तो आ जाइए यहाँ पे हम लिखते हैं कि ईयरली इनकम, पहले यहाँ पे लिखती हूँ monthly income, right. Monthly income किसका, करतार सिंह का है, राइट। बोलो कितना है, तो फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज।
मिट जा, रुपीज़ फोर्टी टू थाउजेंड। तो अगर मंथली इनकम इनका इन मतलब मंथली इनकम अगर इतना है तो फिर ईयरली इनकम क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिखते हैं ईयरली इनकम। इसके लिए हमें ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं forty two thousand into twelve. चलो फिर मल्टीप्लाई करते हैं तो twelve zero zero, twelve zero zero, twelve zero zero. Twelve two सा क्या होता है प्यारे बच्चों, ट्वेंटी फोर होता है, कैरी आ गया टू। ट्वेल्व फोर सा क्या होता है तो फोर्टी एट होता है। फोर्टी एट प्लस टू यानी कि फिफ्टी, मतलब फाइव लाख फोर थाउजेंड। ये हमें क्या मिला, तो ये इनका ईयरली इनकम है, ठीक। ये बात समझ में आ गई। अब उसके बाद जो इनके डिडक्शंस है ना उनका हम पता लगाएंगे। तो आ जाइए, देखो हमने पहले नंबर पे ये कैलकुलेट किया, ठीक है, और दूसरे नंबर पे हम क्या कैलकुलेट करेंगे, तो इनके डिडक्शंस का पता लगाएंगे, राइट। मतलब क्या क्या हमें ये जो इनकम है इनका, इसमें से हमें क्या क्या डिडक्ट करना पड़ेगा। तो चलो इसके लिए ना हम लोग एक टेबल बना लेते हैं, क्योंकि टेबल में प्रॉपरली अच्छे से लिखना होगा कि एटीसी में क्या क्या आ रहा है, एटीडी में क्या क्या आ रहा है, ये सब कुछ हम लिखेंगे। ओके, तो देखो यहाँ पे हम लिखते हैं under section, section ATC. ATC में लिमिट कितना था, यहाँ पे ये भी हम लिख देते हैं up to one lakh fifty thousand, इतने का लिमिट था, राइट। और फिर आ जाइए यहाँ पर एटीजी में लिख देती हूँ अंडर सेक्शन एटीजी, और इसके तहत पूरा छूट दिया गया था, राइट, हमने देखा था हंड्रेड परसेंट का, तो एटीजी यहाँ पे लिख देते हैं हंड्रेड परसेंट, है ना, इसमें पूरा छूट दिया जाता है। चलो यहाँ से फिर से एक लाइन खींच देते हैं और फिर यहाँ पर जो भी डिडक्शंस हैं वो हम लिखेंगे। आ जाइए देखते हैं। देखिए बच्चों, आ, मतलब जो हमारा सेक्शन सी है, अंडर सेक्शन सी, इसमें क्या क्या आएगा, तो इसमें हमने पहले तो ये देखा था, क्या देखा था कि वो हर मंथ जीपीएफ में कितना इन्वेस्ट करते हैं, मतलब कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, थ्री थाउजेंड। तो बारह महीने का कितना हो जाएगा, देखो पहला नंबर मैं डाल के लिखती हूँ जीपीएफ यानी कि जनरल प्रोविडेंट फंड, ठीक है, वो हर महीने दे रहे हैं तीन हज़ार, तो बारह महीने का कितना हो जाएगा, छत्तीस हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है प्यारे बच्चों थर्टी सिक्स थाउजेंड, ओके। और उन्होंने नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट भी कितने का खरीदा है, तो पंद्रह हज़ार का। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया N S C, national saving certificate, national saving certificate, है ना। चलो देखो इसमें कितना खर्चा हो रहा है, तो इसमें इन्होंने खर्चा किया पंद्रह हजार रुपये, ठीक। फिर आगे देख लीजिए, and donated rupees twelve thousand to the PM's relief fund. तो पीएम्स रिलीफ फंड में दिया, वो किधर आएगा, वो तो एटीजी के अंदर आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, यहाँ पे पहला नंबर डाल करके पीएम्स रिलीफ फंड।
बोलो भाई कितना डोनेशन दिया है बारह हज़ार का? तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बारह हज़ार। और और कहीं पे इन्होंने खर्चा किया क्या पैसों को? और कहीं पे तो नहीं किया है। तो चलो अब इसका टोटल हम पता कर लेते हैं। तो आ जाइए टोटल निकाल लेते हैं, देरी किस बात की। तो देखो यहाँ पर क्या आएगा, छत्तीस हज़ार और पंद्रह हज़ार, तो ज़ीरो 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 छः पाँच ग्यारह, एक आया तीन एक चार एक पाँच, यानी कि फिफ्टी वन थाउजेंड। और यहाँ पे देखिएगा बारह हज़ार, राइट। तो देखो फिफ्टी वन थाउजेंड तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से कम ही है, यानी ये पूरा के पूरा डिडक्ट हो जाएगा और ये भी डिडक्ट हो जाएगा, राइट। तो आ जाइए और हम आगे अभी लिखते हैं टोटल डिडक्शन इनका कितना होगा, तो वो होगा fifty one thousand plus twelve thousand, ठीक है। समझ में आया कि नहीं मैं आपको क्या बताना चाहती हूँ? देखो ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से कम ही है, है ना, फिफ्टी वन थाउजेंड, तो इतना हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। यहाँ पे टोटल डिडक्शन की मैं बात कर लेती हूँ। यहाँ पे हम लिखते हैं कि टोटल डिडक्शन, टोटल डिडक्शन क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, एक तो फिफ्टी वन थाउजेंड जो एटीसी में आया था और एक तो बारह हज़ार, यानी कि टोटल कितना हो जाएगा, तो बारह और इक्यावन कितना होता है, ज़ीरो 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 और एक दो तीन पाँच एक छः, यानी कि सिक्सटी थ्री थाउजेंड हो जाएगा। ये क्या हो गया टोटल डिडक्शन, मतलब इनका जो ईयरली इनकम है ना उसमें से हमें ये को मतलब इसको माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि ये क्या है डिडक्शन है, राइट, मतलब इसके ऊपर टैक्स इनसे नहीं लिया जाएगा, समझे। तो चलो फिर यहाँ पे हम लिखते हैं, क्या लिखेंगे जानते हो, ये हमने देखो पहले हमने ईयरली इनकम निकाला, फिर हमने ये डिडक्शंस निकाल लिए और अब हम फाइंड करेंगे टैक्सेबल इनकम। क्या फाइंड करेंगे, टैक्सेबल इनकम। तो आ जाइए मैं थोड़ा पेन का कलर चेंज कर देती हूँ और तीसरे नंबर पे हम फाइंड करते हैं, इसको मैं ऊपर भेज दूँ थोड़ा, चलो भाई तुम ऊपर जाओ। देखो तीसरे नंबर पे हम फाइंड करते हैं प्यारे बच्चों टैक्सेबल इनकम। ये हमें कैसे पता चलेगा, तो जो इनका इनकम है ना ईयरली कितना है, पाँच लाख चार हजार, इसमें से हम ये जो डिडक्शन है ना उसको माइनस कर देंगे। तो डिडक्शन कितना था, सिक्सटी थ्री थाउजेंड। चलो फिर आप माइनस करके देखो जीरो जीरो जीरो, ठीक है, चार में से तीन गया तो कितना आता है प्यारे बच्चों, एक आता है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक, ठीक है, चार में से तीन गया तो एक, और यहाँ पे क्या है जीरो, इसने किसको दिया, दस में से छः गया तो चार, और यहाँ पे चार, यानी कि four lakh forty one thousand rupees ये हमारा क्या है टैक्सेबल इनकम है ना। तो इतने के ऊपर इनको क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा, किसको, मिस्टर करतार सिंह को, राइट। इतनी बातें समझ में आई। अब उसके बाद हम क्या कैलकुलेट करेंगे, तो इनकम टैक्स इनका कैलकुलेट करेंगे। तो देखो जो करतार सिंह है इनका एज कितना है, फोर्टी एट ईयर्स हमने देखा था ना स्टूडेंट्स, एक बार देख लीजिए इनका एज कितना है। यहाँ पे देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ है फोर्टी एट ईयर्स, मतलब इनके लिए हमें पहला वाला टेबल देखना पड़ेगा। और जो इनका इनकम है ना टैक्सेबल इनकम, वो भी आप एक बार देख लीजिए, तभी तो हमें पता चलेगा कि ये कौन से वाले स्लैब में आएंगे, इनके ऊपर कितना परसेंट का हमें टैक्स लगाना है, देख लिया four lakh forty one thousand. अब आ जाओ इस टेबल में और हम फटाफट से देख लेते हैं टेबल नंबर वन। इसमें क्या था, मिस्टर करतार सिंह तो यही आएंगे, four lakh forty one thousand यानी चार लाख से ज़्यादा है, तो बताइए वो कौन से वाले स्लैब में आएगा, चार लाख से ज़्यादा यानी कि वो तो ये वाले स्लैब में आएगा, यानी कि सेकंड में आ जाएगा। देखो यहाँ पे सेकंड वाले में, तो इसमें देखो टैक्स कितना दिया गया है, तो five percent on taxable income minus two lakh fifty thousand, यानी कि जो भी आपका टैक्सेबल इनकम है उसमें से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड को माइनस करो और उसके ऊपर पाँच परसेंट कैलकुलेट करो इनकम टैक्स। बात समझ में आई आप लोगों को? और दो परसेंट का, दो परसेंट का क्या लगेगा, एजुकेशन सेस लगेगा, और secondary and higher education cess कितना लगेगा, वन परसेंट। तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पे कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है ना। देखो अपने मन से लिखने की कोशिश करो, मतलब समझो और फिर लिखो। आ जाओ, यहाँ से मैं एक लाइन खींचती हूँ और फिर हम फाइंड करेंगे इनकम टैक्स। अरे ये क्या हो रहा है, लाइन क्यों नहीं आ रहा? हाँ आ गया फाइनली। अब चौथे नंबर पे हमें कैलकुलेट करना है। पहले मैं यहाँ पे लिख देती हूँ फ्रॉम टेबल वन। हम ये कौन से टेबल से लिख रहे हैं, टेबल नंबर वन से लिख रहे हैं ना, तो ये भी तो बताना पड़ेगा। From table number one, right. चौथे नंबर पे हम कैलकुलेट करेंगे प्यारे बच्चों इनकम टैक्स। तो क्या करना होगा, अभी बताया था ना आप लोगों को पाँच परसेंट, किसका पाँच परसेंट, देखो यहाँ मैं लिखती हूँ फाइव परसेंट, किसका फाइव परसेंट, तो जो टैक्सेबल इनकम है उसमें से हम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड को माइनस करेंगे तो टैक्सेबल इनकम कितना है, four lakh forty one thousand, आप लोग देख सकते हो। इसमें से टू लाख फिफ्टी थाउजेंड को हम माइनस कर देंगे और तब जाके यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे तो फिर हमें इनकम टैक्स मिलेगा। ओके, चलो यहाँ पे देख लो प्यारे बच्चों, देखो फाइव परसेंट का मतलब क्या होता है, फाइव अपॉन हंड्रेड। उसके बाद हम इसको माइनस करके देखते हैं कि कितना आएगा, तो ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, तीन टी ज़ीरो आ गया, फिर ये वन में ज़ीरो गया तो वन, और यहाँ पर चार है, यहाँ पर पाँच है, तो फोर्टीन में से फाइव जाएगा तो नाइन आ जाएगा, यहाँ पे कितना बचा है थ्री, थ्री में से टू गया तो वन, यानी कि यहाँ पे कितना आएगा one lakh ninety one thousand, ठीक है। चलो अब इसको हम सॉल्व करते हैं, तो डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, फिर इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो five zero zero, five one से फाइव, फाइव नाइन से क्या होता है फोर्टी फाइव, फिर फाइव वन से फाइव और पाँच चार कितना नौ, यानी कि नौ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। ये हमें क्या मिला प्यारे बच्चों, ये हमें मिला है इनकम टैक्स। क्या मिला है, इनकम टैक्स, राइट। तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। अब उसके बाद हम पांचवें नंबर पे क्या कैलकुलेट कर लेंगे, तो हम पांचवें नंबर पे कैलकुलेट करेंगे एजुकेशन सेस। एजुकेशन सेस का परसेंटेज कितना था जल्दी से बताओ, दिखाया था ना मैंने आप लोगों को, तो two percent of income tax, यानी कि इनकम टैक्स का दो परसेंट, राइट। तो देखो टू परसेंट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, टू अपॉन हंड्रेड, और इनकम टैक्स बोलो कितना आया है तो नौ हज़ार पाँच सौ पचास। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं, तो इससे ये कट जाएगा, फिर इसको कैंसिल करो, टू वन से टू, टू फाइव से टेन। अब इसको फाइव से हम कैंसिल करते हैं तो कितना आएगा, देखो फाइव वन से फाइव, इसमें से फोर बचेगा तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव, यानी कि कितना आएगा, वन नाइन्टी वन आ जाएगा, समझे। ये नाइन है, देख लो एक बार, ये नाइन है, वन नाइन्टी वन रुपीज़। ये हमें क्या मिला, ये हमें एजुकेशन सेस मिला। अब हम क्या निकालेंगे, तो secondary and higher education cess निकालेंगे, है ना। तो ये, ये सभी सेस होते हैं जो हमें, अ, एक्स्ट्रा देना पड़ता है इनकम के ऊपर। तो क्या लिखेंगे, secondary and higher education cess, and higher education cess, ठीक है स्टूडेंट्स। तो बताइए इसका परसेंटेज कितना था, तो वन परसेंट था, किसका, इनकम टैक्स का। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं one percent of income tax, one percent of income tax, ठीक है ना। तो वन परसेंट का मतलब क्या होता है, वन अपॉन हंड्रेड होता है। और इनकम टैक्स बोलो जल्दी से कितना है, तो नौ हज़ार पाँच सौ पचास। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा क्या देखिएगा, नाइन फिफ्टी फाइव अपॉन में है टेन। देखो यहाँ पे एक जीरो है ना, तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये इस प्रकार से हो जाएगा, यानी कि नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव, समझे। तो ये है आपका secondary and higher education cess. आप इसको डिवाइड करके देख लेना, वही आएगा नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव, समझे। इसकी आ, इसका एक आसान तरीका आप लोग को बताती हूँ। देखो नीचे कितना जीरो है, एक जीरो है ना, यानी पीछे से आप क्या करोगे, एक नंबर के बाद पॉइंट लगा दोगे, बस इतना सा ही काम तो करना है। तो देखो हमने यहाँ पर इनकम टैक्स का भी पता लगा, मतलब पता लगा लिया, एजुकेशन सेस भी हमने देख लिया, फिर हमने secondary and higher education cess भी देख लिया। अब उसके बाद हम यहाँ पे फाइनली लिख देंगे total, total income tax payable by mister Kartar Singh, total income tax payable, मतलब टोटल कितना इनको टैक्स देना पड़ेगा। तो क्या करेंगे हम, इनकम टैक्स कौन से नंबर में निकाला था, चौथे नंबर पे, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर प्लस, इसको जरा मैं नीचे थोड़ा और लिखती हूँ, काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा रहा है, थोड़ा और नीचे आ जा, ठीक है। क्या लिखेंगे, four plus five plus six, यानी कि income tax plus education cess plus secondary and higher education cess, इन सभी को हम जोड़ देंगे। तो बताइए इनकम टैक्स कितना आया है, तो nine thousand five hundred and fifty, और पांचवें नंबर पे क्या है, वन नाइन्टी वन, यानी कि एजुकेशन सेस इतना है, और जो हमारा secondary and higher education cess है वो कितना है प्यारे बच्चों, नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव रुपीज़। अब इन सभी को जोड़ दीजिए और फाइनली आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो नौ पाँच पाँच ज़ीरो एक नौ एक और फिर नौ पाँच पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर क्या आएगा, अपने मन से इधर जीरो बढ़ा लो तो इधर आ जाएगा पाँच पाँच एक छः, इधर पॉइंट लगा देना, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह पाँच कितना होता है तेईस, तेईस का तीन दो आ गया, पाँच दो सात एक आठ, और फिर यहाँ पर ये यानी कि कितना आ जाएगा nine thousand eight hundred and thirty six point five rupees. Okay, यहाँ पे फाइनली हम लिख देते हैं nine thousand eight hundred and thirty six point five rupees. ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। बात समझ में आई आप लोगों को? यानी ये है मिस्टर करतार सिंह का इनकम टैक्स पेबल, यानी कि इतना इनकम टैक्स उनको देना पड़ेगा, समझे? तो देख लो इसको अच्छे से।
देख लीजिए। और बाकी इसकी पीडीएफ तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा ही दूंगी, फिर भी एक बार देख लो। तो देखो बच्चों हमने क्या क्या यहाँ पर किया, हमने सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व किया, फिर ये क्वेश्चन नंबर टू हमने सॉल्व किया। ओके, I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे क्या आता है, इसके आगे आता है हमारा प्रॉब्लम सेट सिक्स, ठीक है। तो उसके भी क्वेश्चंस आप लोगों को मिल जाएंगे, मतलब उसका भी वीडियो मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में जब आप जाएंगे ना तो आपको सब कुछ मिल जाएगा। देखो मैंने सब कुछ करा दिया है आपका अलजेब्रा एंड ज्योमेट्री का हर एक चैप्टर, और मैंने डबल डबल से पढ़ाया, यानी पहले भी मैंने एक बार पढ़ाया था, तो मैंने सोचा कि चलो इस बार आप लोगों को न्यू वीडियोस देते हैं, है ना, क्योंकि आप लोग को भी नए नए वीडियोस चाहिए होते हैं, आप लोग खुद ही कमेंट करते हो। पुराने वाले भी उतने ही इफेक्टिव हैं क्योंकि उसमें भी मैंने ही सिखाया है और अभी भी मैं ही सिखा रही हूँ, लेकिन फिर भी आप लोगों के आ, मतलब आप लोग कह रहे थे कि नए वीडियोस बनाने के लिए, तो यस मैंने नए वीडियोस भी बना दिए और सारे चैप्टर्स मैंने फिर से कंप्लीट करवा दिए हैं। तो जिनको पुराने वाले देखने पुराने वाले देखो, जिनको नए वाले देखने नए वाले देखो। पुराने वाले सारे वीडियोस कहाँ हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ स्टूडेंट्स, वो सभी हैं हमारे Sk Class चैनल पर, और नए वाले सारे वीडियोस हैं हमारे practice set by Sk Class, यानी कि ये जिस चैनल पे आप इस वीडियो को देख रहे हो ना उस पर है, ठीक है। तो देख लीजिए इसको हमने यहाँ पर ये कंप्लीट कर लिया। इसके अलावा बच्चों एक और बात बता दूँ आप लोगों को, देखो ये हमारा ऐप है ना, जिसके अंदर आपको मेरे साथ लाइव पढ़ने का मौका मिल सकता है, मतलब मिलेगा, तो आप इसको ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा और नोट्स वगैरह भी आपको यहीं पर मिल जाएंगे। और ये हमारा Telegram चैनल है, तो कुछ अपडेट वगैरह रहता है तो वो मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देती हूँ, इसीलिए आप सभी लोग Telegram चैनल से भी जुड़ जाइएगा। और ये हमारी ऑफिशियल इंस्टाग्राम आईडी है स्टूडेंट्स, यहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और एक और बात आप लोगों को बताना था, देखो बच्चों हमारा ना, जैसे आप लोग थियरी सब्जेक्ट्स कहते हो ना कि मुझे आ, ये सिखाओ, ज्योग्राफी सिखाओ या फिर साइंस वगैरह सिखाओ, तो बच्चों इसके वीडियोस आपको कहाँ पर मिलेंगे जानते हो? इस वाले चैनल पे मिलेंगे, Sk Shalini digital education, ठीक है। तो ये चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके रखो, वहाँ पर आप लोगों को जो थियरी सब्जेक्ट्स हैं ना वो भी मैं धीरे धीरे करके वीडियोस अपलोड कर दूंगी। कोशिश तो करती हूँ कि जल्द से जल्द कर पाऊँ, ठीक है। अब मेरे से जितना होता है मैं उतना कर, करती हूँ, ओके। इसके अलावा आप लोग को बता देती हूँ कि अभी तक मैंने क्या, मतलब अभी तक मैंने क्या कंप्लीट करवाया हुआ है आप लोगों के लिए। तो जो ज्योग्राफी के आपके दोनों चैप्टर्स हैं ना, कौन कौन से चैप्टर्स हैं, ये वाला एक तो ट्रेड यानी कि चैप्टर नंबर नाइन और चैप्टर नंबर एट, ये मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करवा दिए हैं। और प्लेलिस्ट में जाएंगे ना इसी चैनल के प्लेलिस्ट में, तो वहाँ पर आपको वो दोनों लेसन्स के वीडियोस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो बहुत ही पूरा अच्छे से मैंने करवाया है, आप एक बार ज़रूर देखिएगा, आपको पक्का समझ में आएगा, ठीक है। प्लेलिस्ट में जा करके देख लेना, ठीक। और ये चैनल भी आप सब्सक्राइब करके रखो ताकि आगे जब मैं वीडियोस अपलोड करूँ तो आप लोग यहाँ से पढ़ाई कर पाओ, ओके। तो बस इतनी ही बातें बतानी थी, बाकी ये तो कंप्लीट हो गया और प्रॉब्लम सेट सिक्स भी हो जाएगा, आप देखिएगा प्लेलिस्ट में जा करके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, ध्यान रखिएगा अपना, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, ठीक है। चलिए thank you so much.